हेलो चिल्ड्रेन, हिंदी में हम पाठ बारह पढ़ रहे हैं, काशी का प्रसाद। पाठ का क्या नाम है? काशी का प्रसाद। इसमें हमने कहानी को पढ़ लिया है, है ना? इस कहानी को हमने पढ़ लिया और शब्दों से दोस्ती भी कर ली है, है ना? तो आज हम कितना सीखा इतना सीखा पढ़ेंगे, ठीक है? का है मौखिक उत्तर दीजिए। मौखिक उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, पुरोहित का क्या काम होता है? मैंने उत्तर लिख दिया है आपकी बुक में आपकी आसानी के लिए। पुरोहित का क्या काम होता है? उत्तर है, पुरोहित का काम पूजा कराना होता है। पुरोहित का काम पूजा कराना होता है। अगला, बताशे का रंग और स्वाद बताइए। बताशे का रंग और स्वाद कैसा होता है? आप जानते हैं, बताशे का रंग सफ़ेद और स्वाद मीठा होता है, है ना? बताशे का रंग सफ़ेद और स्वाद मीठा होता है। तीसरा है, पानी में चीनी मिलाने पर क्या तैयार होता है? पानी में चीनी मिला दिए तो क्या तैयार होगा? शरबत तैयार होगा, है ना? तो पानी में चीनी मिलाने पर शरबत तैयार होता है। क्या तैयार होता है? शरबत तैयार होता है। चौथा है, किस नगर का प्राचीन नाम काशी है? तो किस नगर का प्राचीन नाम काशी है? वाराणसी का। इसको बनारस के नाम से भी जाना जाता था, लेकिन अभी वर्तमान समय में इसको किस नाम से जाना जाता है? वाराणसी। वाराणसी नगर का प्राचीन नाम काशी है। ठीक है, ये हो गया आपका मौखिक उत्तर दीजिए। अगला है आपका रिक्त स्थान भरिए। खा रिक्त स्थान भरिए। पहला है, मुनि के झोलो झोले में क्या था? मुनि के झोले में क्या था? बतासे थे, है ना? तभी तो वो प्रसाद को निकाला था, काशी के प्रसाद को। तो मुनि के झोले में बतासे थे। अगला, सेवक पानी से भरा क्या लेकर आया था? सेवक पानी से भरा घड़ा ले आया। सेवक पानी से भरा घड़ा ले आया। तीसरा, तेनालीराम ने बतासों को तोड़कर पानी में घोल दिया। तेनालीराम ने बताशों को तोड़ दिया था और क्या किया था? पानी में घोल दिया था, जिससे सभी को प्रसाद बराबर भागों में मिल गया था। तो क्या है तीसरा? तेनालीराम ने बताशों को तोड़कर पानी में घोल दिया। अगला है, मुनि ने तेनालीराम की क्या ली थी? परीक्षा ली थी, क्योंकि वो क्या थे? बुद्धिमान थे, तो उनकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा ली थी। तो मुनि ने तेनालीराम की परीक्षा ली थी। ठीक है, आ गया समझ में? गा है आपका, रेखांकित शब्दों के भेद, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया लिखिए। रेखांकित शब्दों के हमें क्या लिखना है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। ठीक है? घड़ा पानी से भरा था। घड़ा पानी से भरा था। पानी क्या हुआ यहाँ पे? संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा है, लेकिन अभी हम इसके प्रकार पढ़े नहीं है तो हम क्या लिखेंगे? संज्ञा लिखेंगे। ठीक है, घड़ा पानी से भरा था तो हमें रेखांकित शब्दों का बताना है कि संज्ञा है या सर्वनाम है या विशेषण है या क्रिया है। तो रेखांकित शब्द पानी है तो ये क्या हो गया? संज्ञा हो गया। सभी ने प्रसन्न होकर शरबत पिया। सभी ने प्रसन्न होकर शरबत पिया। तो पिया, किया, काम करना, तो पीना का अर्थ वो कोई काम किया है ना, तो पिया क्या हो गया? क्रिया हो गया। क्या हो गया? क्रिया हो गया। ठीक है, अगला है तेनालीराम कठिन कार्य भी आसानी से कर लेते थे। तेनालीराम कठिन, कठिन पर रेखांकित है तो ये क्या हो गया? विशेषण हो गया, क्योंकि हम जानते हैं कि कठिन, सरल, अच्छा, बुरा, ये सब क्या होता है? विशेषण में आ जाता है। ठीक है, किसमें आ जाता है? विशेषण। कार्य की विशेषता बताते हैं, है ना। तो तेनालीराम कठिन कार्य भी आसानी से कर लेते थे, ये क्या हुआ? विशेषण हो गया। अगला है मैं काशी से प्रसाद लाया हूँ। मैं, मैं क्या होता है? जब सर्व संज्ञा की जगह पे मैं, वह, ये सब प्रयोग होता है तो वो क्या हो जाता है? सर्वनाम हो जाता है, है ना। मैं काशी से प्रसाद लाया हूँ, क्या हो गया? सर्वनाम हो गया। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। अगला है काशी को शिव की नगरी कहा जाता है। काशी पे रेखांकित है। काशी क्या हुआ? जब कोई नाम आता है तो क्या हो जाता है? नाम वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। तो ये क्या हो गया? संज्ञा हो गया। ठीक है, आ गई बात समझ में। अगला है समझिए और लिखिए। समझिए और लिखिए। पहला उदाहरण दिया है क्र श ण, कृष्ण। ठीक है, ये आधा सा है, ये जो हलंत लगा होता है इसका मतलब आधा हो जाता है। ठीक है, तो बु दा आधा दा आधा धा ई मा आधा ता ता पे आ की मात्रा, तो ये क्या हो गया? बुद्धिमत्ता। क्या हो गया? बुद्धिमत्ता। अगला श आधा का का रा, क्या हो गया? शक्कर। मैंने बताया ना हलंत जहाँ पे लगता है वो क्या हो जाता है? आधा हो जाता है, आधा का हो गया यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे दा था तो ये आधा दा लिख दिया, यहाँ पे शाह आधा था तो यहाँ पे आधा शाह हो गया। ठीक है, शक्कर हो गया, ठीक है? वा पे आ की मात्रा, सा हो गया, सा पे आधा सा है, ठीक है? हलंत लगा है क्योंकि ता और वा, ये क्या हो गया? वास्तव। अगला है चा, मा, आधा ता, का पे आ की मात्रा रा, क्या हो गया? चमत्कार, ठीक है? तो ये हो गया कृष्ण। अगला बुद्धिमत्ता, शक्कर, वास्तव, चमत्कार, ठीक है? तो आज आपको भाग का, खा, गा और घा अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है? पल्लव की कॉपी में आप सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखेंगे, ओके? और अंगा प्रश्नों के उत्तर हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ओके? Okay, thank you.